कहते हैं गले में गला, गला हुआ बहुत बुरा होता है, जब ये गले में गल जाएंगे तो इनके तो रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अभी क्या, अभी तो आ, सारी जगह पंचायतें चल रही हैं, पंचायत के बाद जो पंचायत का फैसला होगा वो इनको समझ में आएगी। फिर बहुत झूठा इंसान है, माँ झूठा इंसान है। मैं नहीं कहती, जनता से पूछ लो, पाँच पाँच सौ रुपये में उसने वो भी खुलवाए थे कि मैं हर महीने आपके पाँच हज़ार रुपये आपके वो डालूंगा। सारे खाते क्यों खुलवाए उसने? ना सारी जनता का पता कर लिया ये कितनी जनता है, इनके क्या, ये पूरी जनता का क्या मतलब है। जो उन्होंने एक वो अभियान चलाया था जनगणना का, वो इसीलिए चलाया था कि उन्होंने जनता की गिनती करी थी, और गिनती करने के बाद में उन्होंने आपको सबको बांध और दिया कि सब लोग बैंक से ये पता हो जाएगा किसके परिवार में कितने आदमी है, कौन क्या है कौन क्या नहीं है। और फिर सारे उन्होंने गुंडे घोषित कर दिए, सारे उन्होंने आतंकवादी घोषित कर दिए। तो उनकी तो मनमर्जी चलेगी नहीं, उनकी मनमर्जी नहीं चलेगी। ये चाहते हैं कि कुछ तो मैंने मार दी है और खुद अपने आप ये आत्महत्या कर लें अपने परिवार के साथ। ना तो उन्हें रोटी मिले और ना उनके घर में जो एक बस साइकिल है वो साइकिल भी चलते चलते किसी दिन ये पता चलेगा कि ये साइकिलें भी उसने बंद कर दी, इस पर भी टैक्स लगा दिया। आप ये बताओ Diesel के बिना किसान क्या कर लेगा? अब बिजली का देखो, इसने पहले कहा मैं किसानों की बिजली फ्री करता हूँ गाँव में, शहर से लिया, दुगना बढ़ा दिया शहर में, और उसके बाद में आप गांव में लगा दिया कि अब इनके इनसे भी पैसा लेना चालू करो। ऐसे गैस थी, गैस कितनी डाउन कर दी है, बड़े भले बन गए चूल्हे बेच बेच के, और वो एक एक सिलेंडर। आप ये बताओ, चूल्हे तो फ्री में वैसे भी सिलेंडर के साथ आता ही आता था, तो आप मुझे ये बताओ जब इन्होंने ये सारा ही किस लिए करा कि पहले तो जनता को अपने विश्वास में ले लो और उसके बाद में पटरी पे लिटा दो, लाइन से रेल चलवा दो, जितने मरने मर जाएंगे, बाकी बच जाएंगे वो भी मरेंगे। तो देखो जी, ये तो सिर्फ इसने हमारा खत्म परिवार करने की सोच रखी है। आज तो इंदिरा गांधी का भी नहीं चला जी, राज तो रावण का भी नहीं चला जिसको बहुत अहम था। तो ये क्या चीज है? ये तो कुछ दिन और अगर नहीं काले कानून वापस लेगा तो ये सोचा कि भाग जाएंगे अपनी ये सब लेके गठरिया। इसे ये नहीं मालूम है कि ये तुमने जो बीज बोया है ना, ये तुम ही काटोगे। हाँ देश बेच, हाँ बेच दिया, और ये ये बेचने के बाद में हमें बिल्कुल निहत्था रोड पे कर देगा। हम जो कटोरा लेके भेजेंगे ना, उस बैठेंगे ना, उसमें भी ये टैक्स लगाएगा। ये कटोरा कितने घंटे लेके यहाँ बैठे थे, तो आप ये देख लीजिए, इसने तो बर्बाद कर दिया। किसान अगर कुछ और करता है, जैसे वो अपनी कोई रैली निकालता है कुछ, तो उनके तोहमत लगाई जाती है गुंडे हैं, बदमाश हैं, बाहर के लोग आ गए और ये आतंकवादी हैं। तो आप ये बताइए किसान करे तो क्या करे? किसान अब ऐसा नहीं है कि वो अपने ये कानून वापस नहीं, काले कानून तो वापस उनको लेने पड़ेंगे। अब वो प्रधानमंत्री बन गए हैं तो प्रधानमंत्री के हाथ में तो सारी सत्ता है भाई, तो वो जैसे चाहेगा वैसे। पिछली बार इन्होंने पुलिस से हमला करवा दिया, मगर पुलिस में मैं ये कहती हूँ कि बहुत से हमारे भाई बच्चे हैं जिन्होंने हमारी सुरक्षा स्वयं करी, और नहीं ये तो कत्लेआम करा था यहाँ पे। तो मैं तो ये कहती हूँ प्रधानमंत्री का दिमाग ख़राब हो गया है, वो बिन जब तक नहीं मानेंगे जब तक कुछ करवा नहीं लेंगे ऊंच नीच। अगर उनकी समझदारी होती, किसान यहाँ पे कितनी ठंड में पड़ा हुआ था, बारिश भी थी, ओले भी थे, सब कुछ था, खाने को कहीं वो नहीं था, तो उन्होंने एक बार भी इंसानियत का परिचय दिया कि भाई ये किसान पड़ा है, मैं इनका खाने पीने और किसी तरीके से इनकी व्यवस्था करके दूं कि इनके ऊपर कोई परेशानी ना खड़ी हो जाए। वो बिल्कुल बीच आसमान के नीचे पड़े थे, आसमान के नीचे ही उनकी फसल रहती है, आसमान के नीचे ही वो रहना पसंद करते हैं। देखिए, खेत खेती करना और अन्न उपजाऊ करना और दुनिया को बांटना इतना आसान नहीं है। मोदी जी क्या जाने दस करोड़ का सूट पहन के वो ये सोचते हैं कि जैसे ही उन्होंने अंबानी वगैरह उनके पीछे लगे हुए हैं। वो तो ये भी कह के आए थे, जब आपने सुना होगा कि काले वहाँ से मैं काला धन लाऊंगा वापस यहाँ पे और आप लोगों की इतनी रक्षा वो करूँगा, सारा एक सा बना दूंगा, एक सा ऐसा बना दिया कि सारा काला जितना धन था वहीं है मौजूद और बल्कि उससे दुगना वहाँ हो गया। तो आप ये बताइए, मोदी जी कहीं तो जाके रुके, या तो यहाँ की जनता ही इनको अब यहाँ से भगाने का, खदेड़ने का काम करेगी। और थोड़े पाँच छः महीने कर लें मौज मस्तियाँ, उसके बाद में हम देखेंगे मोदी जी कहाँ और हमारे किसान भाई कहाँ। हमारी ना खेती जा रही ना हमारे भाई जा रहे हैं, और ये चाहते हैं कि हम ये दो कदम भी अगर चले ना जिंदाबाद करके तो इनके ऊपर कौन सी धारा लगनी चाहिए। वो हमें कमज़ोर करना चाहते हैं कि ये दो कदम बढ़े और हम इन्हें कमज़ोर करें, जिससे कि ये आ, अपने आप हट जाएं यहाँ से। हटने वाला कोई नहीं है, काले कानून इनको वापस करने पड़ेंगे। और जिस तरीके से इन्होंने गरीबों पे अत्याचार करें, आप ये बताइए, ये तो किसान है, हैं? आप ये बताइए हमारे परिवार के कितने आदमी आज भर्ती कर दिए उन्होंने। हमारा परिवार तो पूरा हिंदुस्तानी है, कितने आदमियों की भर्ती कर दी, कितने नौजवानों को काम दे दिए, बल्कि और रोटियां और छीन ली कि कत्ले आम हो सड़क पे। कोई आदमी जा रहा है, दस रुपए उसने रखते देख लिए, वो भाई अपने बच्चे उसके लिए तो करेगा ही करेगा, तो दूसरे का वो कत्ल भी करेगा, छीनेगा भी दस रुपए। तो इन्होंने तो वो वाला काम कर दिया जो कोई ना करे। तो ये तो जनता को देखना चाहिए ना कि जैसे आप लाए हो, अब इनको कैसे आपको खदेड़ना है, खदेड़ेगी भी इनको जनता ही।
मैम, ये जिस तरीके से आपने कहा कि मोदी जी को कानून वापस लेने होंगे, आपको क्या लगता है मोदी जी दूर दूर तक दिखाई दे रहा कि मोदी जी ये कानून वापस लेंगे?
जब ये गले में बिल्कुल घल जाएंगे ना, कहते हैं गले में गला गला हुआ बहुत बुरा होता है, जब ये गले में घल जाएंगे तो इनके तो रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अभी क्या, अभी तो आ, सारी जगह पंचायतें चल रही हैं, पंचायत के बाद जो पंचायत का फैसला होगा वो इनको समझ में आएगी फिर।
कि यहाँ का कोई ऐसा नहीं है। अगर आप सोच रहे हो छोटा सा किसान भी इनसे डर जाएगा। किसान जब खुले में अपनी पैदावार कर सकता है, दूसरे को दे सकता है, दूसरे का पेट भर सकता है, तो आप ये बताओ वो डरेगा कैसे?
तो मोदी जी ने तो पहल तो करी है, उन्होंने कहा एक कॉल की दूरी की बात करी है।
वो बहुत झूठा इंसान है, माँ झूठा इंसान है। मैं नहीं कहती, जनता से पूछ लो। पाँच पाँच सौ रुपये में उसने वो भी खुलवाए थे कि मैं हर महीने आपके पाँच हज़ार रुपये आपके वो डालूंगा। सारे खाते क्यों खुलवाए उसने? ना सारी जनता का पता कर लिया ये कितनी जनता है, इनके क्या, ये पूरी जनता का क्या मतलब है। जो उन्होंने एक वो अभियान चलाया था जनगणना का, वो इसीलिए चलाया था कि उन्होंने जनता की गिनती करी थी और गिनती करने के बाद में उन्होंने आपको सबको बांध और दिया कि सब लोग बैंक से ये पता हो जाएगा किसके परिवार में कितने आदमी है, कौन क्या है कौन क्या नहीं है। और फिर सारे उन्होंने गुंडे घोषित कर दिए, सारे उन्होंने आतंकवादी घोषित कर दिए। तो उनकी तो मनमर्जी चलेगी नहीं, उनकी मनमर्जी नहीं चलेगी।
Petrol की कीमत जो है, Diesel की कीमत आसमान छू रहा, सौ भी पार हो गया Petrol की कीमत जो है, और चीज़ें इतनी महंगी हो रही है, उसके बावजूद भी सिलेंडर भी महंगे हो रहे हैं, तो इस पर आपकी क्या?
अब वो ये चाहते हैं कि कुछ तो मैंने मार दी है और खुद अपने आप ये आत्महत्या कर लें अपने परिवार के साथ। ना तो उन्हें रोटी मिले और ना उनके घर में जो एक बस साइकिल है वो साइकिल भी चलते चलते किसी दिन ये पता चलेगा कि ये साइकिलें भी उसने बंद कर दी, इस पर भी टैक्स लगा दिया। तो आप वो तो अपने दिमाग से चल रहा है। आप ये बताओ, एक चाय बनाने वाला प्रधानमंत्री बन गया तो आप ये बताओ उसके पास कोई गरिमा है?
श्रीलंका, नेपाल, यहाँ की जो कीमत है Petrol की, यहाँ से आधी कीमत में Petrol वहाँ मिल रहा है। हालांकि फिर भी भारत देश तो बहुत बड़ा है और बहुत तरक्की वाला देश है, लेकिन फिर भी उन देशों में जो है आधी कीमत में Petrol दिया जा रहा है।
वहाँ के इंसान लोग हैं, इंसान हैं वो प्रधानमंत्री वगैरह, वो जानते हैं कि जनता की क्या ज़रूरत है, जनता किस तरीके से। आप ये बताओ Diesel के बिना किसान क्या कर लेगा? अब बिजली का देखो, इसने पहले कहा मैं किसानों की बिजली फ्री करता हूँ गाँव में, शहर से लिया, दुगना बढ़ा दिया शहर में, और उसके बाद में आप गांव में लगा दिया कि अब इनके इनसे भी पैसा लेना चालू करो। ऐसी गैस थी, गैस कितनी डाउन कर दी है, बड़े भले बन गए चूल्हे बेच बेच के, और वो एक एक सिलेंडर। आप ये बताओ, चूल्हे तो फ्री में वैसे भी सिलेंडर के साथ आता ही आता था, तो आप मुझे ये बताओ जब इन्होंने ये सारा किस लिए करा कि पहले तो जनता को अपने विश्वास में ले लो और उसके बाद में पटरी पे लिटा दो, लाइन से रेल चलवा दो, जितने मरने मर जाएंगे, बाकी बच जाएंगे वो भी मरेंगे। तो देखो जी, ये तो सिर्फ इसने हमारा ख़त्म परिवार करने की सोच रखी है। या तो ये हम इसे ख़त्म कर देंगे और या ये हमारे परिवारों को मजबूर कर देगा कि आत्महत्या करो।
नहीं, आत्महत्या की बात करी आपने, आत्महत्या तो लोग कर चुके हैं, बहुत सारे किसान भी कर चुके हैं। ये जब से आंदोलन शुरू हुआ था तो अब तक दो सौ से भी ज़्यादा किसान जो है की शहादत हो चुकी है, तो इस बारे में किसी के कानों में जूं तक नहीं रेंगती है। और इंडिया से बाहर विदेशों में अगर कोई एक इंसान भी मरता है तो मोदी जी ट्वीट कर देते हैं। और किसानों के प्रति उनका उनकी कोई ऐसा ऐसी बात नहीं आती कि वो दो सौ से ज़्यादा किसान इस तरह शहीद हुए हैं।
मैं आपको बताऊं, जब आपने स्टार्टिंग में देखा होगा हमारे डेढ़ सौ किसान मरे थे। इसने एक दिन भी ये करा के पाँच मिनट का मौन करवा दूं, हिंदुस्तान देखेगा कि किसान मरा, मगर इस पे कोई फर्क नहीं पड़ा। ये तो चाहता है कि जितनी कम जनता हो जाए उस पर मैं राज करता रहूं सारी ज़िंदगी, और इसका राज कोई नहीं होने देगा। मैं बता रही हूँ, हमारे भाई हमारे बच्चे इतने कड़वे हैं कि वो कुछ टाइम तक इसे बर्दाश्त कर रहे हैं। राज तो इंदिरा गांधी का भी नहीं चला जी, राज तो रावण का भी नहीं चला जिसको बहुत अहम था। तो ये क्या चीज़ है? ये तो कुछ दिन और अगर नहीं काले कानून वापस लेगा तो ये सोचा है कि भाग जाएंगे अपनी ये सब लेके गठरिया। इसे ये नहीं मालूम है कि ये तुमने जो बीज बोया है ना, ये तुम ही काटोगे।
जी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कहाँ से आई हैं आप?
मैं गाजियाबाद से हूँ।
गाजियाबाद से।
हाँ,
तो क्या करती हैं आप?
मैं वैसे तो सोशल वर्कर भी हूँ, और मैं ऐसे ही जैसे ये चल रहा है ये धरना प्रदर्शन, इसमें बराबर आती हूँ, बराबर सहयोग देते हैं, क्योंकि हमारे गांव लगे हुए हैं सारे। हम मैं किसान की बेटी भी हूँ, और किसान ही यहाँ पे जितने आसपास रह रहे हैं सब यहीं ट्रॉली और अपना सामान लेके पड़े हुए हैं, वो हमारा परिवार है।
दर्शकों दर्शकों को अपना नाम भी बताएं और दर्शकों को ये भी बताएं आखिर में आप क्या कहना चाहते हैं भारत के आवाम से, भारत के जनता से।
मेरा नाम Madhu Choudhary है, मैं गाजियाबाद से हूँ, और मैं भारत की जनता से यही कहना चाहती हूँ कि इसका डट के मुकाबला करें। और ये जो ये बहाने बना रहा है कि आम जनता को निकलने और बढ़ने में परेशानी हो रही है, ये सिर्फ इसके बहाने हैं कि कुछ नहीं, जनता को इनके ऊपर उल्टा कर दो जिससे कि आपस में लड़ मरे और ये हट जाए। तो इससे कुछ नहीं हम पे फ़र्क पड़ रहा है। और हम ये कहना चाहते हैं अपनी जनता से कि इसका बराबर मुकाबला करो, वरना ये हमारी खेती वेती सब बेच देगा, और बेच के और सब पे वो आधा देश बेच, हाँ बेच दिया। और ये ये बेचने के बाद में हमें बिल्कुल निहत्था रोड पे कर देगा। हम जो कटोरा लेके भेजेंगे ना, उस बैठेंगे ना, उसमें भी ये टैक्स लगाएगा। ये कटोरा कितने घंटे लेके यहाँ बैठे थे, तो आप ये देख लीजिए, इसने तो बर्बाद कर दिया हमें।
बहुत शुक्रिया।